स्वागत है दोस्तो साल था 1993 अकाल से त्रस्त सूडान के मध्य में कैविन काटर नाम के एक युवा फोटोग्राफर ने एक हृदय विदारक छविखींची जिसने उसके जीवन को हमेशा के लिए बदल दिया यह एक तस्वीर, एक नैतिक दुविधा और एक फोटोग्राफर की कहानी है जिसने खुद को मानवी ये त्रासदी की आग में फंसा हुआ पाया सूडान, 1993 अकाल से तबाह एक देश जहां लोग हर दिन भूख से मर रहे थे केविन कार्टर, एक युवा दक्षन अफरी की फोटोग्राफर, संकट का दस्तवेजी करण करने के लिए सुडान पहुँचे जैसे ही केविन ने आयोड गाव में कदम रखा, उसने एक ऐसा द्रिश्य देखा, जो उसे हमेशा के लिए परेशान कर देगा संयुक्त राष्ट्र खाद्य केंद्र से कुछ सौ गज की दूरी पर एक कमजोर, कुपोशित बच्चा जमीन पर गिरा पड़ा था एक गिध कमजोरी को महसूस करते हुए पास में अशुभ रूप से मनरा रहा था उसकी निगाहें कमजोर बच्चे पर टिकी हुई थी काटर जानता था कि उसे इस छवी को कैद करना होगा ताकि दुनिया को अकाल की मानविय लागत दिखाई जा सके इस मनोरम कहानी में हम फोटो जर्नलिजम की नैतिक दुविधाओं और जीवन को बदलने के लिए एक तस्वीर की शक्ति का पता लगाते हैं जिसे बाद में डव वल्चर एंड द लिटल गर्ल शियरशक दिया गया ने फोटो जर्नलिजम की भूमिका और वास्तविक्ता को पकड़ने और मानविय पीडा में हस्तक्षेप करने के बीच नाजुक संतुलन के बारे में दुनिया भर में बहस छेड़ दी केविन कार्टर की कहानी इस बात की याद दिलाती है कि एक छववी दुनिया पर कितना गहरा प्रभाव डाल सकती है कार्टर ने तस्वीर लेने का फैसला किया बाद में उन्होंने कहा कि जब से उन्होंने छववी देखी है तब से वे परेशान थे तस्वीर जिसे बाद में The Vulture and the Little Girl शीरशक दिया गया था The New York Times में 26 मार्च 1913 को प्रकाशित हुई थी यह तुरंत अकाल की सबसे प्रतिष्ठित छवियों में से एक बन गई और इसने फोटो जर्नलिजम की भूमिका के बारे में दुनिया भर में बहस छिड़ गई कुछ लोगों ने कार्टर पर लड़के की मदद न करने के लिए ठंडा और हृदयहीन होने का आरोप लगाया दूसरों ने उनके फैसले का बचाव किया ये तर्क देते हुए कि उनकी तस्वीर ने अकाल के बारे में जागरूकता बढ़ाई और जान बचाने में मदद की तस्वीर ने 1994 में फीचर फोटोग्राफी के लिए पुलिद्जर पुरसकार जीता लेकिन काठर कभी भी लड़के की मदद न करने के बारे में जो अपराद बोध महसूस करते थे उससे छुटकारा नहीं पा सके पुरसकार जीतने के चार महीने बाद उन्होंने अपनी जान ले ली केविन काठर और डी वल्चर एंड दे लिटल गर्ल की कहानी जटिल और दुखद है यह फोटो जर्नलिजम की नेतिकता मानवीय करुणा की प्रकृती और दुनिया को बदलने के लिए छवियों की शक्ति के बारे में महत्वपूर्ण प्रश्न उठाती है केविन काठर की कहानी इस बात की याद दिलाती है कि एक छववी दुनिया पर कितना गहरा प्रभाव डाल सकती है